Hey guys welcome back to my channel आज का जो वीडियो है, इसमें हम देखने वाले हैं कि CSIR का जो एग्ज़ाम है, जो अब आ चुका है हमारे सामने, उसको हम किस तरीके से बहुत अच्छे से दें। ये जो थ्री आवर्स है, इसको हम किस तरीके से बहुत अच्छे से यूटिलाइज करें। किस तरीके से इस एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंस हमारा अप रहे, कौन से सेक्शन पहले करें, कौन से क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट किया जाए, किस तरीके से क्वेश्चंस को चूज़ किया जाए, हर एक चीज़ आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं। So let's start with the video guys सबसे पहले यहाँ पर बात आती है कि कौन से सेक्शन को हमें सबसे पहले करना चाहिए। तीन सेक्शन है ए बी और सी इन तीनों ही सेक्शंस में से सबसे पहले हमें सेक्शन सी के साथ शुरुआत करनी चाहिए। सेक्शन सी में आपके पास 25 क्वेश्चन है और 100 मार्क्स के यहाँ पे क्वेश्चंस आपके सामने हैं। ये जो सेक्शन है वो आपका जो सिलेक्शन है आराम से आपको सिलेक्शन की तरफ़ लेकर जा सकता है और उसी के साथ साथ इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं लेंदी क्वेश्चंस होते हैं। इन क्वेश्चंस में आपका ब्रेन यूज़ होता है। तो अगर हम सेक्शन ए और सेक्शन बी के बाद इस सेक्शन को करते हैं तो हम ऑलरेडी एग्जॉस्ट हो जाते हैं। इट्स बेटर कि सेक्शन सी के साथ शुरुआत करें, उसको शुरू में टाइम दे ताकि हमारा दिमाग थका ना हो और अच्छे से उन क्वेश्चंस को पढ़ सके, स्टेटमेंट्स को अच्छे से पढ़ सके। तो पहले आप यही ट्राई करिए कि सी सेक्शन के साथ शुरुआत करिए। अब सी सेक्शंस में बहुत सारे तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो CSIR ने इस सेक्शन में बहुत ज़्यादा आपको ऑप्शंस दिए हैं। तो जब भी आप क्वेश्चंस को सॉल्व करने की शुरुआत करेंगे सेक्शन सी में तो ये ध्यान रखना कि जो यूनिट्स आपने तैयार किए उनके क्वेश्चंस करना। ये मत करना कि जो यूनिट्स तैयार नहीं किया उनके क्वेश्चंस आप पढ़ने लग गए। CSIR में ये बहुत अच्छी बात है कि लगभग वो यूनिट वाइज ही क्वेश्चंस देते हैं। तो सबसे पहले बायोकेमिस्ट्री के होंगे, फिर सेल बायो, फिर मॉल बायो, इस तरीके के होते हैं। तो आप देखना कि जिस यूनिट्स को आपने प्रिपेयर किया उनके क्वेश्चंस पे आप जाइए, बाकी जो क्वेश्चंस है उनमें टाइम वेस्ट ना करें। उसी के साथ साथ आप ये देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में आप match the column type of questions के साथ शुरुआत कर सकते हैं अगर आपको वो जल्दी दिख रहे हैं, क्योंकि वो क्वेश्चंस बहुत ईजी हैं। एक दो ऑप्शंस निकाल के आपका आंसर आ जाता है। तो जो यहाँ पर जो मैच द कॉलम क्वेश्चंस होते हैं उनके साथ आप पहले जा सकते हैं। उसी के साथ साथ जो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो भी इजी होते हैं। अगर आपने उनको अच्छे से पढ़ा है तो आप आराम से उन क्वेश्चंस को कर सकते हो। तो इन क्वेश्चंस के साथ पहले शुरुआत करना, बाद में जो है न्यूमेरिकल्स टाइप क्वेश्चंस आप कर सकते हो, क्योंकि उसमें आपको देख सकते हो कि आपको वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की जरूरत भी है या नहीं है, क्योंकि आपको सिर्फ 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। मैच द कॉलम और स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन से ही हो सकता है कि आपके 25 क्वेश्चन निकल जाए। तो उन यूनिट्स के साथ जाना, जिन यूनिट्स को आपने यहाँ पर बहुत अच्छे से पढ़ा है उसमें भी इजी क्वेश्चंस करने की कोशिश करना। स्टार्टिंग से एक बार पढ़ लीजिए क्वेश्चंस को फटाफट फटाफट, और फिर जहां जहां इजी क्वेश्चंस लगते जाए वो आप करते जाना। ये ध्यान रखना कि आपको सिर्फ 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, 75 नहीं करने हैं सेक्शन सी में। तो जो इजी क्वेश्चंस दिखे वो कर लेना। उसके बाद फिर सेक्शन बी पे जाना और उसके बाद लास्ट में सेक्शन ए पे जाना।
अब ये होता है कि आप ये इस तरीके से जब सॉल्व कर रहे हो तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पहले ही राउंड में आपको 25 के 25 क्वेश्चन, सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हुए जाना है। हो सकता है कि सेक्शन सी में आप पहले बीस ही क्वेश्चन कर पाओ, पहले राउंड में 15 कर पाओ, जितने हो सकते हैं उतने करो। उसके बाद सेक्शन बी पे चले जाओ, उसके बाद सेक्शन ए पे चले जाओ, उसके बाद वापस से घूम के आ जाओ section C, section B, section A पे। इस तरीके से आप कर सकते हो। टू राउंड्स में अपना पेपर कंप्लीट कर सकते हो, थ्री राउंड्स कर सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आपको किस तरीके से टाइम देना है। टाइम अगर हम डिवीजन की बात करें तो देखिए तीन घंटे का पेपर है, तीन घंटे में से पहले फिफ्टी मिनट्स जो है आप सेक्शन सी को देख सकते हैं, नेक्स्ट जो थर्टी मिनट्स है वो सेक्शन बी को दे देना, उसके बाद के जो नेक्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स है वो सेक्शन ए को दे देना, और फिर वापस से आप सी, बी और ए पे घूम के आ सकते हो। इसमें एक बहुत बड़ा ये भी डाउट होता है कि मैम हम कितने क्वेश्चंस करके आए, सेक्शन सी के कितने क्वेश्चंस करके आए, सेक्शन बी के कितने क्वेश्चंस करके आए। तो देखिए ऐसे दिमाग में मत रख के जाइए कि मैं सेक्शन सी के 25 के 25 क्वेश्चन करके आऊँगी, करके आऊँगा, या फिर 23 क्वेश्चन करूँगी, 22 क्वेश्चन करूँगी, क्योंकि यू नेवर नो कि क्वेश्चंस कैसे आने हैं। हो सकता है कि आपके हिसाब से क्वेश्चंस बहुत ईजी आ जाए सेक्शन सी में, और हो सकता है क्वेश्चंस कुछ टफ आ जाए। तो आप ये देखिए कि आपके जो टारगेटेड मार्क्स होंगे वो 120, 125 के अराउंड होने चाहिए। तो उस हिसाब से अपना पेपर अटेम्प्ट करिए कि उतने मार्क्स आपके आ जाए इस एग्जाम में। अब उसमें वही है कि जो टफनेस और इजीनेस का लेवल बढ़ता घटता रहता है, तो उस हिसाब से आप पेपर को देख के डिसाइड करना कि आपको कितने क्वेश्चंस करने हैं। जैसे जैसे क्वेश्चंस आते जाए वैसे करना। क्वेश्चन में जबरदस्ती मार्क मत करना, ये बात ध्यान रखना। स्पेशली सेक्शन बी में, section B is all about आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है, तो जबरदस्ती मार्क मत करना, नेगेटिव में मार्क जाके कुछ मतलब नहीं है। सेक्शन सी में भी इसी तरीके से हर एक स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ना। अगर आपके स्टेटमेंट्स को पढ़ के क्वेश्चन निकल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ऐसा होता है कि आपको चारों स्टेटमेंट ना भी पता हो, दो स्टेटमेंट भी अगर आपको पता हो ना तो आपका आंसर कभी-कभी निकल जाता है। तो इसलिए अच्छे से देखना, इजी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश करना। टफ क्वेश्चंस को आप सॉल्व करके आओगे तो ऐसा नहीं है कि आपको ज्यादा मार्क्स मिलेंगे, मिलेंगे आपको चार मार्क्स ही। तो इसलिए स्मार्टली पेपर को सॉल्व करना है, जबरदस्ती टफ क्वेश्चंस में अपने को सॉल्विंग नहीं दिखाना है अपने को सॉल्व करके। और सेक्शन ए में भी ऐसा होता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस, एटलीस्ट सिक्स सेवन क्वेश्चंस बहुत ईजी आते हैं, तो हर बच्चा कर लेता है। तो इस तरीके से करके जाना है। उसके अलावा Exam hall के पहले जब आप पहुँच गए हो Exam hall, उससे पहले पूरी कोशिश करना है कि पढ़ने नहीं बैठना है। छह महीने अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो एक दिन कुछ बदलेगा नहीं, और अगर आपने छह महीने नहीं पढ़ा है तो उस कंडीशन में भी एक दिन कुछ नहीं बदलने वाला है। तो वो आप Exam hall से पहले मत पढ़ना, बिना मतलब एग्जॉस्ट हो जाओगे, क्या मतलब बनेगा। इट्स बेटर है कि कामली बैठो, इवन एग्जाम के एक दिन पहले ही छह बजे तक पढ़ाई छोड़ दो, उसके बाद पढ़ाई कोई मतलब नहीं बनता, उसके बाद आराम से चिल रहो, अपने घर वालों से बात करो, ऐसे लोगों से बात करो जो आपको मोटिवेट करे, डीमोटिवेट करे, ऐसे लोगों से हमें बात करनी ही नहीं है।
तो ऐसे अपने आप को जो है काम रखने की कोशिश करो, बिल्कुल इजी मानो, इस डे को बहुत बड़ा भी मत बनाओ, अरे मेरा एग्ज़ाम है, मेरा एग्ज़ाम है, उसको थोड़ा सा रिलैक्स रखो, काम रहकर एग्ज़ाम दो कि हाँ भाई एग्ज़ाम है, मैंने अच्छे से प्रिपरेशन किया है, बिलीव इन माई सेल्फ करके आपको एग्ज़ाम देना होगा। तो ऐसे कुछ उल्टा सीधा मत देख लेना जो आपकी कॉन्फिडेंस डाउन करे, बिल्कुल ऐसे ऐसी चीजें देखना जो आपको कॉन्फिडेंस अप कर सक कर सके और ऐसे ही लोगों से बात करना। और Exam hall में भी जाके ज्यादा लोगों से बात मत करना, अपने काम से मतलब रखना, पेपर सॉल्व करना, पेपर के बाद बात कर लेना जितनी भी करनी है। सो ये बातों का ध्यान रखना और ट्राई करना सेक्शन सी फिर बी फिर ए और 120 मार्क्स के आसपास आ सके उसका ध्यान रखना। नेगेटिव के लिए जबरदस्ती क्वेश्चंस अटेम्प्ट मत करना, ये ध्यान भी रखना। So wish you all the very best guys. I hope आपका जो एग्जाम है बहुत अच्छा होगा और take care of yourself. Wish you all the very.